नमस्ते और आप सबको स्वागत है आपके channel seek the soul the truth lies within पे। और आज के दो सौ दिन की ईश्वर वरदान में जाने से पहले जो लोग इसको इंस्टाग्राम पे सुन रहे हैं, उनके लिए यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है यूट्यूब का, जहाँ पे जाकर के आप योगासन्स, चेयर पे बैठ करके एक्सरसाइजेस, रिलेशनशिप्स के बारे में और पेरेंटिंग के बारे में भी, और हेल्थ, डाइटिंग एंड साथ ही साथ सोने की कला, सब कुछ देख सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं और औरों के साथ भी शेयर करना चाहें तो ज़रूर करें। तो आज के ईश्वरीय वरदान में परमात्मा कहते क्या हैं, चले देखें आगे। बाबा कहते हैं एक बाप के लव में लवलीन रहे। हम कहते हैं ना कि हम भगवान में जाके लीन हो जाएँगे। परमात्मा कहते हैं मैं तो एक आत्मा हूं, आप भी एक आत्मा हो, आप मेरे अंदर घुस नहीं सकते हो। परमात्मा एक एंटिटी है, आत्मा अमर अजर अविनाशी है, मतलब कि कांस्टेंट है, उसके अंदर पानी के जैसे बुलबुला जैसे कोई मिक्स नहीं हो सकता कुछ चीज़। तो परमात्मा एक आत्मा है, अमर अजर अविनाशी, और हम भी एक आत्मा है। हम उनके अंदर घुस नहीं जाते हैं, लेकिन उनके प्यार में लीन हो सकते हैं। जैसे एक बच्चा पिता के अंदर घुस नहीं जाता है, लेकिन जो बच्चा है वो पिता को प्यार कर सकता है, उनके प्यार में लीन हो सकता है, है ना। जैसे दो लोग आपस में प्यार करते हैं तो एक दूसरे के प्यार में डूब जाते हैं, एक दूसरे के अंदर नहीं डूब जाते हैं। तो परमात्मा कहते हैं एक बाप के लव में लवलीन रहे, सदा चढ़ती कला का अनुभव करने वाले सफलता मूर्त भवा। चढ़ती कला मतलब कि परमात्मा की याद में रह करके जो भी कार्य किया जाता है उसमें आपको सफलता मिलती ही मिलती है, आज नहीं तो कल मिलनी ही मिलनी है। तो विस्तार में चलें, सेवा में वह स्वयं की चढ़ती कला में सफलता का मुख्य आधार है एक बाप से अटूट प्यार। चाहे आप सेवा कर रहे हो, किसी भी प्रकार की सेवा कर रहे हो, घर में आप जो कार्य कर रहे हैं वो भी आप सेवा कर रहे हैं, आप सेंटर में जाकर के सेवा करते हैं, सेवा करते हैं, एनजीओ के थ्रू सेवा करते हैं, सेवा करते हैं, लेकिन उसमें अगर आप परमात्मा को साथ में रख के करते हैं तो आपको सफलता मिलनी मिलनी है। परमात्मा जहाँ पे साथ है वहाँ पे पाप नहीं है, जहाँ बाप है वहाँ पाप नहीं है, जहाँ प्रकाश है वहाँ पाप नहीं है। जैसे हमने पिछले वरदान में भी सीखा था, जहाँ अंधकार होता है वहीं पे सब पाप होते हैं, चाहे चोरी हो चाहे काम वासना हो। लेकिन जहाँ पर प्रकाश होता है, मतलब कि गॉड इज लाइट, भगवान प्रकाश जहाँ पे है जिसके साथ में है, वहाँ पे पाप नहीं हो सकता। आप कोई सेवा भी कर रहे हो उसमें आपके द्वारा कोई गलती नहीं होगी, कोई कार्य कर रहे हो उसमें आपके द्वारा गलती नहीं होगी। तो बाबा कहते हैं एक बाप से अटूट प्यार, बाप के सिवाय और कुछ दिखाई ना दे। जो भी कार्य कर रहे हैं भगवान के लिए कर रहे हैं, भगवान का कार्य कर रहे हैं, है ना। फिर बाबा कहते हैं संकल्प में भी बाबा, बोल में भी बाबा। बाबा मतलब पिता, परम पिता, तो हम उनको प्यार से बाबा कहते हैं। बाबा कहना मीठा लगता है ना। तो संकल्प में भी बाबा, बाबा ये करूं, ऐसे करूं, ये सोचूं, वो बोलूं, ऐसे करना चाहिए, ऐसे देखना चाहिए, ये सब कुछ परमात्मा से। जैसे एक छोटा बच्चा होता है अपने पिता से बोलता है पापा ऐसे करो, पापा ये करो, पापा वो करो, पापा ये खरीदूं, पापा ये बेचूं। तो परमपिता से भी यही संबंध हमारा जुड़ जाए, जो कि टूट चुका है, जिस कारण से आज दुनिया में कलयुग आ चुका है। कलयुग आने का कारण ही ये है। भगवान से अगर सबका कनेक्शन रहता तो आज पाप नहीं होता, भ्रष्टाचार नहीं होता। जहाँ कनेक्शन टूटा वहाँ पर अंधकार, भ्रष्टाचार, पाप। तो परमात्मा कहते हैं संकल्प में भी बाबा, बोल में भी बाबा, कर्म में भी बाबा का साथ हो। तो अगर परमात्मा का साथ है तो हम चढ़ती कला में जाएंगे। अगर हम परिवर्तन होंगे तो दुनिया भी परिवर्तन होगी। हम अगर गिरेंगे तो दुनिया भी गिरेगी। सबसे पहले अगर हम गिरेंगे तो परिवार वाले भी गिर जाते हैं। सबसे पहले परिवार वाला गिरता है तो उसका असर बहुत दूर तक जाता है। तो ऐसी लवलीन आत्मा एक शब्द भी बोलती है तो उसके स्नेह के बोल दूसरी आत्मा को भी स्नेह में बांध देते हैं। तो अगर परमात्मा से प्यार है, अटूट प्यार है, दिखाने वाला नहीं, बोलने वाला नहीं, लेकिन अंदर जिगरी प्यार परमात्मा से है, तो उसका असर और आत्मा को महसूस होता है। ऐसी लवलीन आत्मा का एक बाबा शब्द ही जादू का काम करता है। किसी को किसी से प्यार होता है तो उसके उसके शब्द को जो बोलते हैं उसके अंदर मुख में प्यार झलकता है। परमात्मा का प्यार आपके शब्दों में झलकना चाहिए, आपके बोल में, आपकी सोच में झलकना चाहिए। ऊपर वाला बाबा या हाँ बाबा करेंगे तो कठोरता, अहंकार उसके अंदर आपका अगर नम्रता नहीं है, अगर गुण नहीं है, तो बाबा बोलना भी मीठा नहीं लगेगा। तो बाबा कहते हैं जादू का काम करता है, वह रूहानी जादूगर बन जाती है। वह आत्मा क्या बन जाती है? स्पिरिचुअल, रूहानी जादूगर, कि आप औरों के भी जीवन को परिवर्तन कर पाते हैं। ज़्यादातर लोग कहते हैं कि हर कोई एक दूसरे को ब्रह्मा कुमारी बनाने के लिए लगा हुआ है। या आप, आप जैसे काफ़ी सारे लोग ये भी सोचते होंगे सुन करके इस चैनल पर कि मैं उनको ब्रह्मा कुमारी में कन्वर्ट करना चाह रहा हूँ, लेकिन परमात्मा कहते हैं हर कोई ब्रह्मा कुमार कुमारी है। ब्रह्मा मतलब ही एडम, कुमार मतलब बच्चा, लड़का, कुमारी मतलब लड़की। एडम के बच्चे हम सब कोई हैं, माने ना माने, जाने ना जाने, बातें की है। परमात्मा कहते हैं आप मानो तब भी आप हो, ना मानो तब भी आप एडम के बच्चे हो। तो ब्रह्मा कुमार कुमारी हैं ही हम हर कोई, लेकिन समझ लें तो और भी अच्छा है। तो उस प्रकार से जीना, परमात्मा की याद में जीना, वो आत्माएं सत्य परमपिता परमात्मा को पहचान करके उनकी याद में जो जीती हैं वो होती हैं ब्रह्मा के कुमार और कुमारी। ब्रह्मा के द्वारा सृष्टि रची गई थी, है ना, नई सृष्टि। ये नहीं कि ब्रह्मा जी ने बैठ करके एटम्स को बनाना शुरू किया, मॉलिक्यूल्स बने, उसके द्वारा पानी बना, नहीं, वो क्रिएशन नहीं, क्योंकि ऊर्जा को <clears throat> ना तो हम ख़त्म कर सकते हैं, ना ही उसको हम बना सकते हैं।
ऊर्जा को परिवर्तन करा जा सकता है। तो ये पृथ्वी कलयुग में अपवित्र हो चुकी है, इसको सतयुग बनाना, स्वर्ग बनाना मतलब सारी तरफ से पांच तत्व भी आपके क्या होंगे, पवित्र हो जाएंगे। इसको कहा जाता है परिवर्तन, ब्रह्मा द्वारा नई सृष्टि की रचना। नई सृष्टि की रचना में नए लोग भी तो होने चाहिए ना, कि यही सोच वाले लोग जाएंगे वहां पर, भ्रष्टाचारी लोग जाएंगे, गंदी सोच रखने वाले जाएंगे नहीं। तो नई सृष्टि मतलब धरती पर जब कलयुग के बाद में सतयुग आएगा, पवित्र दुनिया होगी, तो वहां पर तो पवित्र आत्माएं जानी चाहिए। तो पवित्र बनना तो अभी पड़ेगा ना, वो आत्माएं <clears throat> भगवान कोई ऊपर से बैठ करके थोड़ा कोई नई आत्माएं बनाएंगे, हम ही में से तो होंगी जो आत्माएं जो कि पवित्र बन करके अगली दुनिया में तैयार होकर जाएंगी। तो ब्रह्मा कुमारी इसमें हम वो कला सीखते हैं, परमात्मा जो सिखाते हैं कि हम कैसे अपने आप को पवित्र बनाएं और नई दुनिया के लिए तैयारी करें। तो वो तैयारी क्या है ये वरदानों में तो हम समझ ही रहे हैं, लेकिन अगर आप सेवन डेज का कोर्स करेंगे ब्रह्मा कुमारी इसमें जाकर के अपने सेंटर में निःशुल्क फ्री का कोर्स, तो आप वहाँ पे जाकर के सीख सकते हैं। नो बॉन्डेजेस, कोई बंधन नहीं है, करना चाहें करें, करने के बाद भी, भी आप फॉलो करना चाहें करें, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, कोई आपसे पैसा तो ले रहा नहीं है, तो आप जाकर के देख लीजिए अपने आप से। तो आज का आपका दिन शुभ हो, आप खुश रहें, सुखी रहें, तंदुरुस्त रहें। ओम शांति।